टू व्हीलर की डीलरशिप के मालिक, जिनके पास दिल्ली में सिर्फ 2 शोरूम है, काम करने के लिए 100-200 नहीं बल्कि मात्र 8 कर्मचारी हैं, उसके आईपीओ को 400 गुना ओवर सब्सक्राइब किया गया। इस बात को समझने में अगर दिक्कत हो रही हो तो आसान भाषा में कहें तो एक छोटी सी कंपनी रिसोर्सफुल ऑटोमोबाइल ने महज 12 करोड़ रुपए का आईपीओ पेश किया था और उसे दोगुनी या तीन गुनी नहीं बल्कि 4800 करोड़ रुपए की बोलियां मिल गई हैं। इस आईपीओ को मिली बोलियों से न केवल निवेशक हैरान हैं बल्कि इसने दलाल स्ट्रीट के बड़े बड़े दिग्गजों का भी सिर चकरा दिया है। अब क्या है पूरी खबर, विस्तार से जानने और समझने की कोशिश करते हैं। नमस्कार, आप देख रहे हैं लोकमत हिंदी और मैं हूं आपके साथ विशाल शर्मा। सबसे पहले आईपीओ से कहानी की शुरुआत करते हैं। रिसोर्सफुल ऑटोमोबाइल्स की तरफ से 22 अगस्त को अपना आईपीओ लॉन्च किया गया था। इसे 117 रुपए के इशू प्राइस पर पेश किया गया। कंपनी का मकसद 10.2 लाख शेयरों की पेशकश करके मात्र 11.99 करोड़ रुपए इकट्ठा करना। यह इशू 117 रुपए के फिक्स प्राइस पर जारी किया गया था। रिसोर्सफुल ऑटोमोबाइल्स के आईपीओ को निवेशकों से जबरदस्त रिस्पांस मिला। ये ऑफर किए गए शेयरों से 398 यानी 398 गुना ज्यादा है। कंपनी ने अपने आईपीओ डॉक्यूमेंट में कई बिजनेस रिस्क के बारे में भी बताया था। अब कहानी के इस मोड़ पर आपको ये बात लग रही होगी कि अब कौन सी बिजनेस रिस्क की बात की गई। इस बात को और आसान भाषा में डिकोड करने की कोशिश करते हैं। कंपनी की तरफ से बताया गया कि सरकार की तरफ से जुर्माना लग सकता है क्योंकि कंपनी के रिश्तेदारों के साथ लेन देन जो है यानी जो ट्रांजैक्शंस है वो ज्यादा है। इसके अलावा यह भी कहा गया कि कंपनी पर बहुत ज्यादा लोन है और अक्टूबर 2023 तक कंपनी के पास 19.33 लाख रुपए का निगेटिव कैश फ्लो था। इसके बावजूद निवेशकों ने आईपीओ को रिकॉर्ड रिस्पांस दिया है। इस आईपीओ को खोलने से पहले दिन 10.35 गुना सब्सक्राइब किया गया, दूसरे दिन इसे 74.13 गुना और तीसरे यानी अंतिम दिन जो है बोली लगाने वाले ने यह आंकड़ा 418.27 गुना तक पहुंचा दिया। अब समझिए क्या है मामला। अब अगला सवाल आपके मन में यह आ रहा होगा कि इस आईपीओ पर क्यों टूट पड़ रहे हैं निवेशक। बाजार के जानकार यानी जो मार्केट एक्सपर्ट है उनका तो कहना है कि छोटी रकम के आईपीओ पर निवेशकों की तरफ से जबरदस्त रुचि दिखाना जो है वो बाजार के लिए तो अच्छा है। इस कंपनी के आईपीओ में लोगों की तरफ से जबरदस्त पैसा लगाया गया, निवेशकों की तरफ से जबरदस्त रिस्पॉन्स दिखाने के कारण छोटा आईपीओ भी हो सकता है, यानी छोटा आईपीओ इस वजह से भी लोग पैसा लगा रहे हैं। इससे यह साफ है कि भारतीय बाजार में निवेशकों का भरोसा जो है वो बढ़ रहा है। लेकिन यहां पर आपको एक और चेतावनी बता दें कि सेबी प्रमुख जो है माधवी पुरी बुच, लगातार कई बार ये कह चुकी हैं कि जो एसएमई जो है, स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस जो आईपीओ है, वो एक बबल है, वो कभी भी ब्रस्ट हो सकता है। आरबीआई भी ये बात की चेतावनी दे चुका है और लगातार ये चेतावनी दी जा रही होती है कि इतना जो आसानी से जो पैसा बन जा रहा है, आईपीओ लिस्टिंग से जो पैसा बन जा रहा है, उससे सतर्क होने की भी आवश्यकता है। हम ये नहीं कह रहे हैं कि इस आईपीओ में ये दिक्कत हो सकती है, नहीं हो सकती, इसका बेहतर आकलन तो मार्केट एक्सपर्ट देंगे, लेकिन हमने आपको सेबी और आरबीआई जो सचेत होने के लिए कह रहा है वो बातें भी हम आपको बता दें। अब जिस कंपनी को लेकर इतनी चर्चा हो रही है वो क्या काम करती है, ये भी जानना बहुत जरूरी है। तो बता दें, रिसोर्सफुल ऑटोमोबाइल्स की शुरुआत साल मात्र 2018 में हुई, यानी मात्र 4 साल पीछे दे दीजिए 2020 से, और इधर मात्र 6 साल पुरानी कंपनी है। कंपनी साहनी ऑटोमोबाइल्स के तहत टू व्हीलर्स बेचती है। साहनी ऑटोमोबाइल्स अलग अलग कस्टमर्स की जरूरतों के हिसाब से टू व्हीलर्स की व्यापक रेंज ऑफर करती है। इसके पास अच्छा रेंज है तो टू व्हीलर्स जिसको खरीदना होता है जाके खरीद लेता है। इसके साथ अटैच्ड वर्कशॉप के साथ कंपनी में फिलहाल 2 शोरूम है। कंपनी का एक शोरूम जो है वो द्वारका नई दिल्ली में, वहीं कंपनी का दूसरा शोरूम पालम रोड नई दिल्ली में। 31 जुलाई 2024 तक के डेटा के मुताबिक कंपनी में टोटल मात्र 8 परमानेंट एम्प्लॉयज। अब हमने आपको इस आईपीओ के बारे में तमाम जानकारियां दे दी। इससे जुड़ी जो चेतावनी होती है, यानी एसएमईज आईपीओ को लेकर जो चेतावनी होती है उसके बारे में भी आपको बता दिया। पैसा लगाना आपका काम है। आपसे एक विनम्र निवेदन है कि शेयर बाजार में या किसी भी आईपीओ में पैसा लगाने से पहले प्लीज अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह लेना ना भूलें। इसी तरह देश और दुनिया और बिजनेस जगत से जुड़ी तमाम ताजा तरीन खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए LokmatHindi.